आज हम Types of Ship सीरीज के एपिसोड नंबर 11 में Fishing Trawlers के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Fishing Vessel या Trawlers कमर्शियल मछली पकड़ने वाले जहाज है जो समुद्र में बहुत अंदर तक जाकर लार्ज क्वांटिटी में फिशिंग करने में सक्षम होते हैं। इन्हें मछली फंसाने वाले बड़े नेट ट्रैप्स को संचालित करने के लिए डिजाइन किया गया है। ट्रॉल्स मछली पकड़ने के जाल यानी कि बड़े नेट ट्रैप्स हैं जिन्हें समुद्र के तल पर या मध्य पानी में एक निर्दिष्ट गहराई पर इन फिशिंग ट्रॉलर SHIPS द्वारा खींचा जाता है। ट्रॉलिंग मछली पकड़ने का एक तरीका है जिसमें एक ट्रॉलर शिप समुद्र के अंदर से ट्रॉल को सक्रिय रूप से खींचकर इसके अंदर मछलियां फंसाता है। एक ट्रॉलर शिप दो या दो से अधिक ट्रॉल जालों को एक साथ भी संचालित कर सकता है। आधुनिक ट्रॉलर आमतौर पर डीप सी में अंदर तक जाने के लिए डिजाइन किए गए डेक वाले जहाज होते हैं। इनका सुपरस्ट्रक्चर जैसे व्हील हाउस और अकोमोडेशन आगे, मध्य में या पीछे हो सकता है। आमतौर पर इन पर मोटराइज्ड विंचेस, इलेक्ट्रॉनिक नेविगेशन और सोनार सिस्टम स्थापित किए जाते हैं। मछली पकड़ने के उपकरण के फीचर्स और ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स जहाज के आकार और उपयोग की गई तकनीक के आधार पर विभिन्न होते हैं। ट्रॉलर पकड़ी गई मछलियों को किसी न किसी रूप में ठंडी अवस्था में प्रिजर्व करते हैं। उनके पास मछलियों को फ्रीज करके संरक्षित करने की सुविधा है, जिससे वे लंबे समय तक समुद्र में रह सकें। कम से कम मछली को बर्फ से ढके बक्सों में स्टोर किया जाएगा या फिश होल्ड में बर्फ से संग्रहित किया जाएगा। सामान्य तौर पर मछलियों को बर्फ या प्रशीतित समुद्री जल से ठंडा करके या उन्हें ब्लॉकों में जमाकर ताज़ा रखा जाता है। जहाज जितना बड़ा होगा, FISH प्रिजर्वेशन की सुविधाओं को शामिल करने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। कमर्शियल फिशिंग एक हाई रिस्क वाला बिजनेस है और कई देश मछली पकड़ने वाले जहाज़ों के निर्माण और संचालन को रिस्ट्रिक्ट करने वाले नियम पेश कर रहे हैं। 200 नॉटिकल माइल्स की मछली पकड़ने की सीमा ने मछली पकड़ने के पैटर्न को बदल कर रख दिया है। हमें उम्मीद है कि आपको यह Video पसंद आया होगा। अगर आपको इस Video से कुछ नया सीखने मिला हो तो इस Video को LIKE करके हमें मोटिवेट करिए। अपने फ्रेंड सर्कल में इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करिए। इस Video को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका समय शुभ हो। मिलते हैं अगले Video में।